किसी के अंदर छिपी शम्ता पहचानने के लिए सिर्फ नजर काफी नहीं होती, एक अलग नजरिये की जरूरत होती है, इसी अलग सोज और नजरिये का नतीजा है, University of Life इस दुनिया में हर एक बच्चा एक स्पेशल चाइल्ड है, हर बच्चे की एक जर्नी है और वो एक कोई अध्बुत चीज करने के लिए ही पैदा हुआ है, University of Life में जो बच्चे आते हैं, उनके बैग्राउंड के बारे में हम ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, उनमें जो पो जो कुछ आपको प्रॉब्लेम साते हैं, वह इधर का सिलाबस है, तो यह पे स्नेक बहुत जादा रहते थे, जाड़ियां बहुत जादा थी, सब स्नेक पॉइजने स्नेक नहीं रहते हैं, तो हम लोग उसको आइड़िपाय कैसे करना है, उसको पकड़ना कैसे है, क्या साव मैं पॉद्धी नहीं आता था, तो अपड़नी कले और लिखनी कले तो मेरो को तफिज और को एक साल मतिमन स्कूल में मेरो को डाल गया था फिर इधर आकी पैक्टिकर जादा किया, तो यह प्रक्टिकर करते करते मेरों को बोत पसन आने लगा थी मेर चीखने लगा है, क्रि दूसरी बार इसको हैदराबाद में मिला है 2011 में मैंने इसा एक चुला बनाए कि उसमें सिधा दुआ उपपा जाता था और जो लेडी थी उसको तरास नहीं होता था मैने जो एक फंगस बनाया इस फंगस से फार्मर को यह फाइदा हुआ है कि जो फंगस तीन महें में होता था वह अभी एक मेने में हो रहा है तो इसको फार्मर बहुत खूश है इनर्सिटी ओफ लाइफ जो है यह एक आउट-बॉक थिंकिंग काम करने के लिए बनाया हुआ है यहां का सिस्टेम ऐसे ही है कि आप कुछ अलग सोचो अजादिया हासल हो अपो सचिन भाया या फिर यह इनर्सिटी ओफ लाइफ नहीं रहता तो आज मैं कुछ होता ही नहीं मतलब मैं आज कहीं कि ग्यारेश डालके सिर्फ बैटा होता और कुछ नहीं दोस्तो रा संगर्ष की जो चलता है वही दुनिया बदलता है जिसने रातों से जंग जीती सूरज बनकर वही निकलता है पस इतनी सी बात को दिल में बिठाए हर हफते आपके मिलने आते अगले हफते भी आएंगे पुड़ी खुशी आप से उधार लेंगे पुड़ी आपको मुक्त में दे कर जाएंगे अज की रात है जंदगी एक सफर